श्रीधर अगर चाहते तो प्राइवेट जेट खरीदते, लेकिन उन्होंने खरीदी साइकिल। वैसे भी अगर किसी की कुल संपत्ति अठारह हज़ार करोड़ रुपए की हो तो 300 करोड़ रुपए के प्राइवेट जेट विमान खरीदने पर ऑडिटर भी ऐतराज नहीं करेगा। और जब पैसा अथाह हो तो फिर मुश्किल ही क्या है? यूँ भी लक्ष्मी जब छप्पर फाड़ कर धन बरसाती है तो ऐसे फैसले किसी को खर्चीले नहीं लगते। शायद इसीलिए एक खरबपति के लिए जेट विमान खरीदना ऐसा ही है जैसे किसी मैनेजर के लिए मारुति कार खरीदना। लेकिन Zoho कॉरपोरेशन के चेयरमैन Sridhar Vembu पर लक्ष्मी के साथ साथ सरस्वती की भी मेहरबानी थी। इसीलिए उनके इरादे औरों से बिल्कुल अलग थे। प्राइवेट जेट खरीदना तो दूर, उन्होंने अपनी कंपनी बोर्ड के निर्देशकों से कहा, अब कैलिफ़ोर्निया से Zoho कॉरपोरेशन का मुख्यालय कहीं और ले जाना चाहते हैं। श्रीधर के इस विचार से कंपनी के अधिकारी हतप्रभ थे, क्योंकि सॉफ्टवेयर इंडस्ट्री के लिए कैलिफ़ोर्निया के बे एरिया से मुफीद जगह दुनिया में और कोई है ही नहीं। गूगल, एप्पल, फेसबुक, ट्विटर या सिस्को सब के सब इसी इलाके में रचे बसे, फले फूले। पर श्रीधर तो और भी बड़ा अप्रत्याशित फैसला लेने जा रहे थे। वे कैलिफ़ोर्निया से शिफ्ट होकर सिएटल या ह्यूस्टन नहीं जा रहे थे। वे अमेरिका से लगभग तेरह हज़ार किलोमीटर दूर चेन्नई वापस आना चाहते थे। उन्होंने बोर्ड मीटिंग में कहा कि अगर डेल, सिस्को, एप्पल या माइक्रोसॉफ्ट अपने दफ्तर और रिसर्च सेंटर भारत में स्थापित कर सकते हैं तो Zoho कॉरपोरेशन को स्वदेश लौटने पर परहेज क्यों है? श्रीधर के तर्क और प्रश्नों के आगे बोर्ड में मौन छा गया। फैसला हो चुका था। आईआईटी मद्रास के इंजीनियर श्रीधर वापस मद्रास जाने का संकल्प ले चुके थे। उन्होंने कंपनी के नए मुख्यालय को तमिलनाडु के एक गाँव, जिला टेंक्सी से स्थापित करने के लिए चार एकड़ ज़मीन पहले से ही खरीद ली थी और ऐलान के मुताबिक अक्टूबर 2019 यानी ठीक एक साल पहले श्रीधर ने टेंक्सी ज़िले के मथला मपराई गाँव में Zoho कॉरपोरेशन का ग्लोबल हेडक्वार्टर शुरू कर दिया। यही नहीं 2.5 बिलियन डॉलर के Zoho कॉरपोरेशन ने पिछले ही वर्ष सॉफ्टवेयर कारोबार में 3,410 करोड़ रुपए का रिकॉर्ड राजस्व प्राप्त करके टेक जगत में बहुतों को चौंका दिया था। स्वदेश क्यों लौटना चाहते थे श्रीधर? श्रीधर अमेरिका की किसी एजेंसी या बैंक या स्टॉक एक्सचेंज के दबाव के कारण स्वदेश नहीं लौटे। उन पर प्रतिस्पर्धा का दबाव भी नहीं था। वे कोई नया व्यवसाय भी नहीं शुरू कर रहे थे। वह किसी नकारात्मक कारण से नहीं, एक सकारात्मक विचार लेकर वतन लौटे। उन्होंने कई वर्ष पहले संकल्प लिया था कि अगर Zoho ने बिज़नेस में कामयाबी पाई तो वो प्रॉफिट का एक बड़ा हिस्सा स्वदेश में निवेश करेंगे। कंपनी के मुनाफे को वे गाँव के बच्चों की आधुनिक शिक्षा पर भी खर्च करेंगे। इसी इरादे से उन्होंने सबसे पहले मथलाम पराई गाँव में बच्चों के लिए निशुल्क आधुनिक स्कूल खोले। कंप्यूटर टेक्नोलॉजी के जानकार श्रीधर गाँव में ही Zoho विश्वविद्यालय भी बना रहे हैं, जहाँ भविष्य के सॉफ्टवेयर इंजीनियर तैयार होंगे। फोर्ब्स मैगजीन में दिए एक इंटरव्यू में श्रीधर बताए हैं कि टेक्नोलॉजी को अगर ग्रामीण इलाकों से जोड़ा जाए तो गाँव से पलायन रोका जा सकता है। गाँव में प्रतिभा है, काम करने की इच्छा है। अगर आधुनिक शिक्षा से हम बच्चों को जोड़ें तो एक बड़ा टैलेंट पूल हमें गाँव से ही मिल जाएगा। इसीलिए मैं भी बच्चों की क्लास में जाता हूँ, उन्हें पढ़ाता भी हूँ। मेरी कोशिश गाँव को सैटेलाइट से जोड़ने की है। हम न सिर्फ़ दूरियाँ मिटा रहे हैं, न सिर्फ़ पिछड़ापन दूर कर रहे हैं, बल्कि इन शहर से बेहतर डिलीवरी गाँव से देने जा रहे हैं। प्रोडक्ट चाहे सॉफ्टवेयर ही क्यों ना हो, श्रीधर बताते हैं। तस्वीरें ज़ाहिर करती हैं कि श्रीधर बेहद सहज और सादगी पसंद इंसान हैं। वह लुंगी और बुशर्ट में ही अक्सर आपको दिखेंगे। गाँव और तहसील में आने जाने के लिए वह साइकिल पर ही चल निकलते हैं। उनकी बातचीत से हाव भाव से यह आभास नहीं होता है कि श्रीधर एक खरबपति सॉफ्टवेयर उद्योगपति हैं, जिन्होंने 9000 से ज़्यादा लोगों को रोज़गार दिया है, जिसमें अधिकांश इंजीनियर हैं। उनकी कंपनी के ऑपरेशन अमेरिका से लेकर जापान और सिंगापुर तक फैले हैं, जहाँ 9300 टेक कर्मियों को रोज़गार मिला है। श्रीधर का कहना है कि आने वाले वर्षों में वे करीब 8000 टेक रोज़गार भारत के गाँवों में उपलब्ध करवाएँगे और ग्लोबल सर्विस को देश के नॉन अर्बन इलाकों में शिफ्ट करेंगे। शिक्षा के साथ गाँवों में आधुनिक अस्पताल, सीवर सिस्टम, पेयजल, सिंचाई, बाज़ार और स्किल सेंटर स्थापित कर रहे हैं। जननी जन्मभूमिश्च स्वर्गादपि गरीयसी।